भारत और बांगलादेश के बीची वोमेंस कप का मुकाबला खिला जा रहा है इस मुकाबले की बात करें तो टीम इंडिया ने पहले बलेबाजी करते हुए शानदार 169 रंच स्कॉर बोड़ पर लगाए और 160 का टारगेटर बांगलादेश की टीम को दिया भारती टीम ने इस दोरान अपने पांच विकेट कोई और टीम इंडिया के लिए स्मिती मंधाना शेफाली वर्मा से में तमाम बलेबाजों ने शानदार बलेबाजे की जैमीमा ने भी इस मैच में टीम इंडिया के लिए 35 संद की नवाथ पारी खेली और भारती टीम को इतने बड़े स्कॉर तक पहुचाने में मदद की स्मिती मंधाना शेफाली वर्मा ने भारती टीम को 96 रंडों की शुरुआद दी इसके लावा शेफाली वर्मा की बात करें तो कि मिडिया के लिए इस मकाबले में एक माद अर्षय तक शेफाली वर्मा नहीं लगाया उन्होंने अपने पारी के दुरान 40 गिंदों का सामना किया और 55 नन की ताबर तोड पारी खेली इस दुरान उन्होंने 54 और दो छक्के लगाई और उनका स्ट्राइक रेट 125 का रहा आपका बता दें कि शेफाली वर्मा आउट होने से पहले अपनी पारी के लिए कमाल के बलेवाजी कर चुकी थी इसके लावा रूमाना एहमद ने उन्हें क्लीन बोड करके पविलियन वापस भेजा शेफाली वर्मा के रूप में भारती टीम को दूसरा जटका लगा और वह 15 वेवर में आउट होई थी लेकिन इसी के साथ शेफाली वर्मा ने कई बड़े रिकॉर्ड्स को अपने नाम कर लिया और दिग्गजो के लिस्ट में वैशामिल हो गई है शेफाली वर्मा की बात करें तो भारत के लिए टीट्वोंटी अंतराश्टी क्रिकेट में महिला फॉर्मेट में हजार रन पूरे करने वाली शेफाली वर्मा भारत की पांचवी खिलाडी बन गई है बात केने गर दूसरे नंबर की तो इस मृति मंधाना का दूसरा नंबर है जो की 99 मुकाबलों की 96 पारियों में 2373 रन बना चुकी है और मिताली राज इस लिस्ट में तीसरे नंबर पर है जिनके नाम 2364 रन है और वह अब तक 89 मुकाबले खेली थी मैं जैमिमा रोडरिक्स लिस्ट में शामिल है जिनोंने 63 मकाबलों में 1461 रन बना लिये है इसके लावा शेफाली वर्मा इस लिस्ट में अब जैमिमा के बाद आ गई है जिनके नाम 43 मकाबलों की 43 पारियों में 1036 रन हो गई है शेफाली वर्मा के T20 करियर की बात करें तो उनका ही स्कोर 73 है उनका एवरेज 24.6 का है इसके लावा उनका स्ट्राइक रेट 134.72 का है जो की हर्मन प्रीत कौर, स्मिति बंदाना, मिताली राज और जैमिवा से भी काफी जादा है शेफाली वर्मा की बात करें तो वे भारत के लिए सबसे 33 टी 20 इंतराश्टी करिकट में 1000 रन बनाने वाली खिलाडी बनी है इसके लावा बहर दिग गजो की लिष्ट में भी शामिल हो गई है और भारत के लिए पाच वी ऐसी खिलाडी है जिन्होंने 1000 रन टी 20 में पूरे किये हैं क्या कुछ आपकी राय है उनके इस बड़े रिकॉर्ड को लेकर कमंट करके जब बताएं वीडियो को लाइक शेयर और चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करें नमस्कार